नाम्तानिजाचार्यान प्रणमामे मुहाः यदनो ग्रहतो जन्तू सर्वदुखादिगो भवे तमहं सर्वदाबंदे श्रेमत बल्लवनन्दनं अज्ञानति मिरांदश्यक्यानां जनशलाकया चक्षुरुन्मेलितम्येन तश्मै श्री गुरवेनं नमामी रदैशेशे लीलाक्षिराब्दिशाइनं लक्षमे सहस्रलीलाभी सेव्यमानं कलानिद्यं चतूर भीष्च चतूर भीष्च चतूर भीष्च त्रिभीष्ट था सड़ भीर विराज ते योशो पंजधार दईम बधाने शी महाप्रभुना प्रागट्य उत्स्वनी अग्रिम बधाई साधन दिपी का ग्रंथ ना अध्यन माटे आपड़े एकत्रित थेया छे अत्यार सुधिमा शी गोपिनाज्जीना स्वरूप विशे जे पन ब्राँटियो आज ए संप्रदाईनी अंदर फेलाएली छे ए ब्रांटियोने तोड़ी पाडवा माटे शी गोपिनाजीनु जीवन चरित्र अने शी गोपिनाजीना स्वरूपनु अवगाहान करवू नितान तावश्य कतु परन्तु वर्तमान समय नी अंदर हजी पन शी गोपिनाजीना स्वरूपने यातो समझवा नथी मंगता या पुष्टी भक्ती संप्रदाय थी जे लोकों ने द्वेश छे एवा लोकों द्वारा सतत फेस्बूक, वाटसेप, माध्यमूपर हमना हमना अज एक लेख प्रगट करवा माईवो के आचार्य परंपरानी अंदर अमें शी गोपी नाज जीने मान्य करता न थी आचार्य परंपरानी अंदर तो शी महाप्रभू पछी श्री गुषाईंजी आवी रहा छे शी गोपी नाज जीने केम तमें आचार्य कोटी नी अंदर गणी रहा छो एना माटेनो आखो लेख फेस्बूक उपर प्रचलित करवा माईवो त्यारे रदय नी लागणी दुभाई जाई छे के आचार्य परंपरानी सरुवात शी महाप्रभू जी थी लई अन शी गोपी नाज जी श्री गुषाईंजी सातेई बालको एपछी ना परावर्तित आचार्यो अध्यापी परियंत जेमनू रदय देवी जीवो ना उधार आर्थे प्रयत नसिल रहयो छे एवी आपणी दिवी आचार्य परंपरानी अंदर जो वर्तमान समय ना गोश्वामी वन्सजोपान पोताना नामनी आगड आचार्य लखी ने जो उतकर्ष लेता होई तो शी गोपिनाज जी सा माटे आचार्य तरीकेम नी गणतरी ना करवी एना माटे ना आपणे घणाबदा उद्धर नो जोई गया अने साव स्पष्ट वाद छे के ज्यारे 84 विश्णव बसोबावन विश्णव नी वार्ता साहित्ती अंतरगत जे पन भाव प्रकाश्री हरी राय जी बताड़ी रहा छे ए भाव प्रकाश नी अंदर क्यारे पन शी हरी राय जी शी गोपिनात जी ने मरियादा स्वरूप नथी गणी रहा अने मरियादा स्वरूप गणी रहा छे तो पन मरियादा शब्द थी आजे आपणे जेतली यलर्जी छे क्यारे आचार्यों ने मर्यादा शब्द थी एलर्जी हाती ने आचार्यों तो मर्यादा शब्द ने पुष्टी अंतरगत पन मर्यादा छे शी महाप्रभुपन अंगी कृतोश मर्यादा शी गुशाईं जी आपने कही रहा छे ज्यारे मर्यादा शब्द मर्यादा शब्द छे ए मर्यादा शब्द शी गोकुलनाजी आग्या करी रहा छे मर्यादा अटलेक रेखा ए मर्यादा रेखा ने उलंगन करी ने आपड़े कोईपन कार्य आ शंप्रदाये नी अंदर करी शक्ता ना थी शी महाप्रभु शिदान्त रश्य ग्रंतनी अंदर निवेदी विही समर्पेव सर्वम कुर्या दिती स्थिती आ स्थिती शब्द थी मर्यादा नू आप उपदेश करी रहा छे ए मर्यादा कई? कि जारे आपड़े ब्रह्मसमन दिक्षा लई आने प्रभुने आप्णी अहम ता मंता शहित जेपण पएफणी शम्पती शे एए प्रभुने समर्पण करी रहा छिए आने एप्रभुने शम पणी रहा छिए समर्पणी मर्यादा छे ज्यारे महाप्रभुनों प्रागट्य उत्सव आवतिकाले हसे त्यारे आपने पदपन गासूं ए पदनी अंदर सकल मर्यादा मंदन प्रभु अउतरे श्यारे महाप्रभुजी नू प्रागट्य छे के शास्त्र नी मर्यादाओ जे कलिकालना प्रभाव एठर खंडित थे गई छे ए तमाम मर्यादाओने फरिथी मंदित करवा माटे महाप्रभुनू प्रागट्य भूतल उपर थे उचे फल्यो जन भाग येपद पुष्टी प्रागट करन दुष्ट पाखंड मत खंड खंड न कियो अने एज पित्रु प्रवर्तित पथ प्रचार शू विचारक श्री गोपिनाजी अने स्री गुशाईंजी बन्ने भाईयो ए महाप्रभुजी ना मार्ग दर्शन हेठर अजार्य परंपरा नी अन्दर शि गोपिनाजी ने न गणवा एवो आपने अपराद क्यारे पन न करी शक्यें कारण के जे पन वार्ता साहित्यों ना प्रशंगो आप स्री ना जीवन चरित्र उपर द्रश्टी पात करिए तो एवा एवा दिव्य प्रशंगो के जे प्र प्रशंगों उपर आपे महाप्रभु ना विचारों ने समर्थन आपी ने मार्ग नो प्रचार प्रशार अने विस्तार कैरो हो जे ग्रंथ नू अध्यन आपड़े करवा एकत्रित्थेया छे ए ग्रंथ साधन दिपिका ए शाधन दिपिका ग्रंथ पाण ए शी महाप्रभु ए करेला कृष्ण सेवा शदाकार्या जे उपदेश छे ए सेवा नो उपदेश शी महाप्रभु ए करेली न थी ज्यारे श्री गुशाइन जी ए पाण आपने एवी ब्रांती छे के सेवा नो उपदेश महाप्रभु ए करेलो अने त्यार पची सेवा नो विस्तार श्री गुशाइन जी द्वारा थेओ पाण सेवा नो विस्तार गुशाइजी ये कहिरो चे पाण ए सेवा अंतरगत जे प्रकारे सेवा करवी जोई मंगला थी सइन्परियंतनी अश्टेय आमनी सेवा एमनो उलेख गुशाइज ये क्या गुरंथनी अंतर करेलो चे एक मात्र पुष्टी साहित्य नी अंदर श्री गोपिनाजी द्वारा जे गागरमा सागर भरा एवो आ ग्रंथ छे शाधन दिपी का ए साधन दिपी का ग्रंथ नी अंदर आप श्रीये महाप्रभुना विचारो ने केवी रीत ना एक पुष्टी भक्ति मार्ग अनुयाई ज जीवी सके एन भारो भार उल्लेक करेलो छे अने साधन जे साधना प्रणाली छे पुष्टी भक्ति संप्रदाईनी अंदर ए सेवा सेवा ने अश्टे याम प्रकारे केवी रीतना निभाव करवो ए शाधन दिपी का ग्रंथ नी अंदर ज्यारे आपने अभ्यास करशों त शंप्रदाईनी मर्यादा एना थी आगडवदी ने दरेक वैश्णवे महा प्रहुना शिद्धान्तों नी मर्यादा मा रहिने केवी रितना जीवन यापन करवूं सेवा करनार नी अंदर केवो भाव हो जोई अने ज्यारे पुरुष्वर्ग सेवा करे त्यारे केवो स्त्री वर्ग मा पन ज्यारे शाधना प्रणाली छे एनी अंदर सधवास्त्रिये केवा भाव थी शेवा करवी आने विधवास्त्रिये केवा भाव थी शेवा करवी एटली जिन्वट भली मर्यादानों आप त्यां उद्बोधन करी रहा छे ए ज्यारे अभ्यास कर्षूं त्यारे विस्तार थी जोशू पाण केवानों मुद्दो एटलो छे कि शी गोपीनाजी ने आपणे आचार्य परमपरा नी अंदर न गणवानी भूल क्यारे करी शक्ये ने आचार्य परमपरा नी सरुवात छे तो शी गोपीनाजी थी थेली छे महाप्रभुना जेश्ट आत्मज अने महाप्रभुजी ना देखरे खेटर आपनों विद्याभ्याश आपने वहिश्णव मार्गी दिक्षा पन शी महाप्रभुद्वारा मडेली होई आने जियारे साधन दिपी का ग्रंथ नी अंदर बतावामा आवेली सेवानी रीत नू ए अनुषरण वर्तमान समय मापन थैरेयू होई तो कई रीते ए मर्यादा स्वरूप गणवा, कई रीते एमने आचार्य न गणवा जेतलो शी गुषाईं जीए संप्रदाय ना प्रचार प्रषार अर्थे परिश्रम लिदो छे एटलो जो परिश्रम शी गोपीनाज जीए पन उठावेलोछे शी गोपीनाज जी संप्रदाय ने पहला शास्त्र द्रष्टी थी प्रमाणित करी रहाँ छे ए शास्त्रनी द्रश्टिये आप जे विचार छे के प्रमै, प्रमाण, शाधन औने भल एनु निरूपान ए आ ग्रंथनी अंदर सरुवाथिज करी रहा छे के प्रमाण एटले शूं प्रमै एटले शूं, साधन एटले शूं औने भल एटले शूं तो सवप्रथमे समझें के प्रमाण, प्रमाण एटले ज्यान नो विशय जे तत्वने आपने जानवू छे, ए तत्व आपना माटे प्रमाई छे प्रमाई ने जे पद्धती थी, जे मार्ग उपर चाली ने आपने जानी शक्कियें तो ए मार्ग ने आपने शाधन कैसूं, आने ज्यारे प्रमाई जे ज्यान ना शाधन थी सिद्ध थाई रहियो छे एने प्रमाण मानवू पडशे, अने जे अंतमा आपने अभिष्ट छे एवो भाव क्रिष्ण माँ आपनो केडवाए अने क्रिष्ण नी प्राप्ती आपने थाई तो ए फल छे अटले शंप्रदाई नी अंदर ए प्रमाण प्रमय शाधन ने फल नी जे वेवस्था छे एने पन शी गोपिनाज जी आ ग्रंथने अंदर खुब सुन्दर रिते समझावी रहा छे ए शास्त्र परमपराय जे वर्ण वेवस्था छे ए वर्ण वेवस्था अंतरगत द्विज वैश्णव शास्त्र ना क्या क्या आचारो पालन करवा त्यार पछी ए द्विज वैश्णव ना कर्तव्यो शूं एनी छणावट आपसरी करी रहा छे एना थी आगड जैने द्विजेतर जे वैश्णव ए ब्रामन थी अन्य वर्णनी अंदर आविरेया छे तो एमना माटेना कर्तप्यों नुवर्णन त्यार बाद शंप्रदाई अंतरगत जे आपड़ा कर्तप्यों छे ए कर्तप्यों निभाव शर्ण दिक्षा अने ब्रम्सम तो शर्ण दिक्षा पछी एक शर्ण मार्गीये कई रितना ए निर्वाह करवो एनी चणावट अने त्यार बाद ब्रम्समन दिक्षा लई अने केवी रितना जीवन यापन करवो एनो संपूर्ण उल्लेख नी साथे शाथे प्रमानो थी प्रमानित करीने आप बताड़ि पित्रु प्रवर्तित पथ प्रचार शु विचारक छे आप कई रिते संप्रदाई नी अंदर गुरुनी अपेक्षा रहेली छे अने गुरुनी अपेक्षा ए गुरु केवो होवो जुई पुष्टी भग्ती संप्रदाई सर्वत्तम संप्रदाई छे आशंप्रदाई नी विलक्षन ता छे के जारे कोई पन संत्राई नी अंदर के सास्त्र नी अंदर पन वचणों न थीमणी रहा के शिश्य गण छे एक गुरुनी परिक्षा करी शके ज्यारेशी महाप्रभु पुष्टी भक्ती संप्रदायनी अंदर सर्व प्रथम अनुयाई वर्ग ने छूट आपी रया छे के गुरुनु परिक्षण करी त्यार बाद गुरु धारण करवा जोईं आ विलक्षण ताचे पुष्टी भक्ती संप्रदायनी जे निबंधनी अंदर शी महाप्रभु गुरुना लक्षणों पुष्टी भक्ती संप्रदाय अंतरगत गुरु के वो हो जोईं कृष्ण सेवा परम विक्ष्य दंभादी रहितम नरम शीमत भागवत तत्वग्य भजे जिग्याशु रादरात आ कारी का अंतरगत जे गुरुना लक्षणों कृष्ण सेवा परायन ता दंभादीक रहितता भागवत तत्वग्यता आज लक्षणों ने आ ग्रंथनी अंदर साधन दिपीका ग्रंथनी अंदर्शी गोपिनाजी फरी ने टाकी रहा छे कि संप्रदाय नी अंदर सव प्रथम प्रवेश मेडवा माटे गुरुनी अपेक्षा रहे से अने गुरु केवो होवो जुई ए माटे आप फरी ने पित्रु प्रवर्तित प्रत्पचार शु विचारक ए फरी थी निबंदनु जुवाक्य आप कही रहा छे कि कृष्ण सेवा परमविक्ष दमभादी रहितम नरम शीमत भागवत तत्वग्य भजेजी ग्याशुर आधरात अहियां गुरुना लक्षणों एपन शी महाप्रभुजे बताड़ी रहा छे एज शी गोपिनाजी बताड़ी रहा छे अने तात तणों प्रतिबीम्बरे रश्णा आपनने ए भावना थई आवे जारे शाधन दीपी का ग्रंथने अभ्यास करी रहा होएं त्यारे कई रीतना महाप्रभुजी ना मार्ग दर्शन मुझब आप चाली रहा छे ए ग्रंथनों अभ्यास करो तो ख्याल मा आवी सके बाकी ए अगडम बगडम वातों तो घणा करी शके जे अभ्यास नथी करता ग्रंथों ती दूर रहेला छे ए बदा घणी बदी वातों शी गोपी नाज जी विसे पन जेमने ग्यान नती ए आर इतनी वातों करी शके पन जे अभ्यास करी रहा छे महाप्रभुना वचनों अभ्यास जेने छे क्यारेई पन शी गोपी नाज जी विशे आर इतना विचार करी शक्तो नथी बवग खेद साथे केवू पड़े के जारे वर्तमान समय ना वल्लब वन्सजो पन शी गोपी नाज जी ने आचार्य कोटी मां गणवा माटे समर्थ नथी थे रहा तो एक खेद प्रगट करवा जेवी वात छे के एपन एना उपर ग्रंथो लखी रहा छे के गोपी नाज जी ए आचार्य कोटी नी अंदर गणी जिस सखाए नहीं ज्यारे यदनों ग्रहतों जन तु सर्व दुखादिको भवे तमहम सरवदा वंदे श्रीमद वल्लब नंदनन श्री गुशाहिंजी आ श्लोक द्वारा श्री गोपिनाजी नी स्थूति करी रहा है गोपिनाजी ने वन्दन करी रहा है अने वर्तमान समय न एगोस्वामी वन्सजो, अमें लोग को एम कहींkaa, के गोपी नाजी अचारे कोटी नीं अंदर अमें माणी न थी रहा, तो अचारे नीं कोटी नीं अंदर अमें कैसी रितना समाविष्ट थै गया जो शी गोपी नाजी ना थी तो पछी अमे पाण आधुनिक पुष्टी मार गियो आधुनिक वल्लब वन्सजो केवी रितना ए आचारे कोटी नी अंदर ए समाहित थाई गया ए वात मारी समझ थी पर छे केमके एक आस्यास्पद वाद छे के जारे आजे वल्लब वन्सजो अने आधुनिक पुष्टी मार गियो गर्व लई रहा छे के अमे पुष्टी मार गियो अमे शी वल्लब ना अनुयाई तो वल्लब ना अनुयाई अने गर्व एटलो के अमे संप्रदाईक दिक्षा लिधी छे तो शवयम स्री महाप्रभुजिये जेने संप्रदाय नी दिक्षा आपावी होई अने मार्ग दर्शन्थी एमनों विद्याभ्याश्पन आप स्री नी देखरेक हैटर थिया होई एवा आपना जेष्ठ आत्मस्री गोपिनाजी केम आचार्य नई केम पुष्टी मार्गिय नई एक आस्यास्पद वाद छे के आधोनिक पुष्टी मार्गियो जो पुष्टी मार्गिय थाई जाता होई तो महाप्रभुना जेष्ठ आत्मस्री रिते पुष्टी मार्गिय न गणी सकाई अने ए वात ने आपने पहला जे अभ्यास नी अंदर घणाबदा द्रश्टान तो जोया एनी अंदर नकारी काड़ी छे के क्यारेपान शी गोपिनाजी ए मर्यादा स्वरूप होई न शके जो मर्यादा स्वरूप गणो तो पुष्टी भक्ती मार्ग अंतरगत मर्यादा छे कारण के पुष्टी मार्ग नी अंदर पण मर्यादा छे जेम आपने बधाय जोई हूं के निवेद इसी समर्पेव शर्वम कुरिया दिती स्थिती स्थिती शब्द थियां मर्यादानों उल्लेक थे रहे हो छे के प्रत्येक पुष्टी मार्गिये शी वल्लबना शिद्धान्तों नी मर्यादानी अंदर रहिने जीवन यापन करवू जोई आजे मर्यादा तो कोने नथी रड़ी रही आपने बद्धाने ए मर्यादा आजे ए लागू पड़ी रही छे वल्लब वन्सजोने पन अने मार्गना अनुयाई ने पन शी महाप्रभूनी खेचेली आ लक्ष्मन रेखा एने अंदर रही ने ए पुष्टी मार्गिये जीवन ए जीवनुछे क्यारे पन ए रेखानु उलंगन करी आने जो पन कोई कारिय थाई रहा होए के थशे तो कदा पी एने पुष्टी भक्ति मार्गिये गणी सकाशे नई काँ के जी आरे महाप्रभू ए गोपिनाज जी ने प्रश्ण कई रो के आजे लक्ष्मी साथे नारायन पदाई राचे एवु आप केम कई रहा छो शो प्रभूना वैभव उपर वैभव उपर द्रश्टी पड़ी त्यारे शी गोपिनाज जी जवाब आपेलो आपने के आपनों केवातों हों अने ठाकोर जी ना वैभव उपर द्रश्टी करों तो मारों समुल्व नास थे जाए पुष्टी भक्ति संप्रदाईनों सिद्धान शी महाप्रभूजी कही रहा छे के मेरों होएगो वो कब ही देवद्रव्य नहीं खाएगो और जो खात हैं वो मेर कब हु नहीं कहला वेगो तो आजना समय नी अंदर जेपन शी महाप्रभूजी ना शिद्धान तोनों उलंगन करीने जेपन कारियों थे रहा छे एकारियों आजे पुष्टी भक्ति संप्रदाईने अनुकूल न थी अने एकारियों करनार क्यारेई मार्ग नों अनुयाई छोए उनुयाई ना छोए शहके अने पने एए वल्लभ वनसज हो तोपन एमारू मानूवे के वल्लभ वनसज पन ना होई में आूस अपने जिए चार्वा скихथरीलते इनμहाप्रभुजी ने महाप्रभुजी तो स्राप तो त्यां आपेलह महाप्रभुजी श्राप त्यां आपेलो छे के जे देव द्रव्य खाय छे एने महाप्रभुजी नो श्राप छे के ए क्यारेई पान ए महाप्रभुजी एने पतानो स्विय नथी मानी रहा एटला माटे मार्ग नी अंदर महा प्रभुजीना शिद्धान्तो नुँ प्रधान्य छे, शिद्धान्तो थी उपरवट जेईने क्यारे पन कदापी कोई कारिय शंप्रदाय नी अंदर मान्य न थे आपणा आचार्य परंपरा ना उत्सव आपणे मनाविये छे, ए उत्सवो नी परंपरा आजे वर्षो थी उत्सव मनावताईवा होई त्यारे उत्सवो नी अंदर आपणे सवार थी श्री वल्लबना गुणगान गाईएं, आपणा उपर विराजता प्रभुने सेवानी अंदर कैक विविधरिते लाड लडावियें, अनवसरना समयनी अंदर आचार्य वानी नुँ अवगाहन करियें रात्री ना एज आचार्य ना जन्म उत्सवो ना पदो अष्ट सखाओ द्वारा गावामा आवेला छे, ए गायन करी आने हर्षो उल्लास्थि आ उत्सवो आपणा स्वागुरुनी अंदर मनावियें, आ आपणी परंपरा होवी जुई परंतु, शोभायात्राओ काडी ने, प्रशादोनों आयोजन करी ने, ए उत्सवो नी रीत हसे कोई अन्य लोको ने मान्य, पाण पुष्टी बक्ती संप्रदाय नी अंदर क्या आरेई पाण ए डंको वगाडवानी जरूर न थी के अमेशरी वल्लबना आनुयाई कारण के आ शंप्रदाय आ पुष्टी धर्म कोई विश्व धर्म न थी अने एने विश्व धर्म बनावो पन न जोईएं काण के शी महाप्रभुजी तो रह प्रिया छे शी महाप्रभु पोताना स्विय जनो माटे आ भक्ती संप्रदाय ने प्रवर्तित कैरो छे अने महाप्रभुजी ना स्विय कोण होई शके के जे शी महाप्रभुजी ना विचारों ने जीवी रहा छे शी महाप्रभुजी ना शिद्दान्तों नो अवगाहन नित्यक राखी रहा छे एवा 84 विष्णों 22 विष्णों अने एमना जीवन माथी बोध लईने अत्यारना आधुनिक पुष्टी मार्गियो जे पोताना स्वागरुनी अंदर भक्ती मार्ग ने जीवी रहा छे अने ए भक्तीने प्रव्रुद्ध करवा माटेना उपायोनों सतत चिंतन करता रहे छे एज पुष्टी भक्ती संप्रदाए छे त्याज पुष्टी मार्ग छे अने त्याज ए महाप्रभुनों उत्सव हर्षो उल्लास्थी उजवी सकाई छे पण ज्याशी महाप्रभुजी ना विचारोनों खंडन थत्तु होए ज्या महाप्रभुना शिद्धान तोनों ए अपमान थे रहे होए एवी जग्या उपर सोभाय यात्राकाडी ने वहिश्णों ने प्रसाद लेवडावानों आयोजन करी ने उत्सव मनावाथी पन अनन्दली औने सेवा नथी विराजती ए कथा पक्ष्थी निर्भा करे के आखो दिवस शी महाप्रभुना वचनों शोडस ग्रंथनू पारायन निबंधनू पारायन करी औने पोताना जीवन माजे उनप रहेली छे उनपने दूर करे तो शी महाप्रभुजी ने पन प्रगट कियो है ंने आ मार्ग दमला माटे प्रगट करे लो छे श्वयम महाप्रभु आग्या करे छे दमलाजी ने ए उपलक्षण बनावी ने तमाम पुष्टी मार्गियोने आप कैरे आचे कि आ मार्ग आ तमारों छे अना मार्गनों आगड प्रचार प्रशार पण वैश्णव थकी धावानों छे जो आपणे पान शी वल्लबना सिद्धान्तो भुली ने नीरा कर्मकांड नी अंदर आ उत्सों ने मनावानी प्रणालिका जो आगड वधार्शुं तो कैरितना महाप्रभुजी अंदर क्रांती नथी परन्तु भक्त नू निजग्रह प्रभुने विराजवानू मंदिर क्यू तो कै भक्त नू निजग्रह अने एक पन घर प्रभु न विराजता होय एवु पुष्टी भक्ती संप्रदाई नी अंदर होगुजन जोई आश्री महाप्रभुना स्वप् बद्धाये जीबू जोई ए अर्थे आपणे ए अभ्याश ने अंदर जोडाया छे शी गोपिनाजी ना घणाबदा जीवन प्रेयरक द्रश्टान तो पुरुवमा आपणे जोए गया पन फरी फरी ने वागळू एटला माटे पड़े छे के अत्यार ना शंप्रदाये नी अंदर परिस्थिती ए चाली रही छे महाप्रभुना शिद्धान्तोनों विश्लेशन सुंदर रिते करवा मावी रही छे आपणे समझाए ए रितना गुर्जाती भाषानी अंदर भाषांतरी थाईने आजे आपणा हाथमा छे छता पन ज्यारे दमलाजी ए श्री महाप्र परिस्थिती थोड़िक अवडी लागी रही छे आजे वर्तमान परिस्थिती नी अंदर सुंदर रिते महाप्रभुना शिद्धान्तोनों विश्लेशन थे रही होई एक एक अक्षर नी व्याख्या थे रही होई स्वस्थ द्रश्टान्तो थी ए मार्गना सिद्धान्तों द्रड करावा मा आउता होई छता पन समझ मा केम ना आवे गुजराती भासा मा संस्कृत भासा चालो हजी आपने अभ्यास नो कैरो होई तो समझ मा ना आवे परन्तु व्रजबासा आपनी वेभारिक भासा रही नथी एटले कदाच आपने समझ मा ना आवे पन गुजराती भाशा गुजराती भासा तो आपनी वेभारिक भासा चे अने ए गुजराती भासा मा जो महा प्रवुजीना शिद्धान्तों बाशांतर करीने समझ आवाम आवे तो छता समझ मा केम ना आवे एनी पाच्छड नू रहस्य छे के अत्यार्ना परिस्थिती जुदी छे के महराज सुन्यों तो सइ परी समझ्यों समझनों नहीं है परिस्थिती आज के समझवू नथी, हवे जेने समझवू नथी, एने सिद्धान्त समझावामा खोटो समय नो व्याई, शक्ती नो व्याई थसे काई के फरी फरी ने जेने सिद्धान्त समझवू ज नथी, ए आचरण पन क्या थी करी शक्वानों, एटला माटे ए बव नविंता नथी, के आजे महाप्रभुजीना शिद्धान्तो थी, दूर जईने पुष्टी बक्ती संप्रदाईनी अंदर खणा बधा क्रिया कलापो थ महाप्रभु आचार्यों नी वाणी नो अभ्यास आप्ले बधाय मडीने करियें, शिद्धान्त जी जो पुष्टी बक्ती संप्रदाईना आचार्य नहोत, तो आजे शंप्रदाई माथी सेवानों प्रकार छे हटी जात, सेवानों प्रकार जे अश्टे यामनी सेवा शाधना तरीके दरेक पुष्टी भक्ती मार्गियों आजे अनुशरण करी रहाँ छे, ए अश्टे यामनी सेवानों प्रकार आज आजे पुष्टी भक्ती मार्ग माथी दूर थाई जात, अने रही वाते क्या श्री गुशाएंगी गुशाएंगी ये जे सेवा प्रकार पोताना जेश्ट ब्राता श्री गुपिनाज जी अने आपना पित्रु चरण श्री आचार्य चरण द्वारा उपदेश करवामा आवेलो छे निभाव करवामा आवेलो छे एज सेवा ने आग मरियादा शब्द छे ए सेवा अंतर्गत पण छुपाएल छे घणी बदी मरियाद दाओ ए सेवा नियंदर पण छे शी गुशाई जी शी गोपिनाज जी शी महाप्रहु धरेक नो एक मत छे के जे सेवा छे सेवा न करिशक्नार अनुयाई वर्ग पुष्टी बक्ती दाएमा निर्वाह केवी रितना करे तो सेवा न करिशक्नार माटे पूजा विधी नो पण अनुकल्प बताडवामा आवेलो छे हवे ए पूजा शब्द ज आवता आपनेम थेई पड़े क्या तो आपणा मार्ग नो शब्द थोड़ी होए पूजा तो मरियादा मार्ग न प्रभुना विग्रह माटे मूर्ती शब्द पण वापरी रहा चे जारे आजे आपने वुछे के मूर्ती शब्द आवता जेंते जाए के इतो मर्यादा मार्ग नो शब्द चे आपने तो स्वरूप बिराजे श्री विग्रह बिराजे मूर्ती आपने न बोलाए पान हरीर मूर्ती शदा धेया संकल्पाद अपितत्र ही श्री महाप्रभु आज्या करी रहा छे कि हरी मूर्ती नूँ पूजन करू जोई त्या मूर्ती शब्द आवी रहा चे आपने एवु मानी रहा चे कि मर्यादाने तोडवु ए पुष्टी छे पाण श्री आचार्य चरण